Hi guys, welcome to our YouTube channel The Real Investment. Amber Enterprises stock के अंदर कुछ ज़बरदस्त बातें हमें देखने को मिल रही है, जिसके चलते स्टॉक के अंदर काफ़ी यहाँ पर इन्वेस्टर्स का इंटरेस्ट बढ़ते हुए हमें देखने को मिल रहा है। और जहाँ तक कि अंबर एंटरप्राइजेस स्टॉक की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी स्टॉक में जल्दी आपको न्यू 52 वीक हाई यहाँ पर बनते हुए देखने को मिलेगा। चलिए इस बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले आपको मैं एक्विजिशन के रिलेटेड यहाँ पर बताना चाहूँगी, जो कि अंबर एंटरप्राइजेस का 10.94 परसेंटेज तक का यहाँ पर स्टेक एक्वायर किया गया है श्री सिटी इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग क्लस्टर के अंदर। अब ये क्यों ज़रूरत पड़ी इन्हें यहाँ पर एक्विजिशन करने की, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। As per the notifications of the Ministry of the Electronics and Information Technology, guidelines for the constitution of the special purpose vehicle for the implementation of electronic manufacturing clusters, the company's EMC units which buy land having lease land Sri City EMC must hold 51% stake of the share capital, जो कि SPV together no single company यहाँ पर देखने को मिलती है। EMC unit holding यहाँ पर 25% तक का शेयर देखने मिलता है SPV company के अंदर। And the in context of the same the company has invested sixty lakh sixty four thousand six hundred eighty Sri City electronic manufacturing clusters के अंदर देख सकते हैं आप यहाँ पर इन्वेस्टेड कंपनी कितनी देखने को मिल रही है, जो कि कॉन्टेक्ट सेम यहाँ पर इन्वेस्टेड देखने को मिल रहा है। अमाउंट आप देख सकते हैं sixty lakh sixty four thousand six hundred eighty यहाँ पर अमाउंट इन्वेस्टेड देखने को मिल रही है। हैज़ बीन अलॉटेड जो कि six lakh six thousand four hundred sixty eight equity shares, जिनकी face value rupees ten per share देखने को मिलेगी। एट the comprises देखा जाए कॉम्प्राइजेस देखा जाए तो ten point ninety four percentage तक का यहाँ पर शेयर कैपिटल हमें देखने को मिलता है। तो ये सारी बातें यहाँ पर ten point four sorry ten point ninety four percentage तक का ये जो स्टेक था एक्विजिशन का, वो सारी डिटेल्स आपको यहाँ पर से देखने को मिल चुकी होंगी। नेक्स्ट लेवल पर आपको बताना चाहूँगी एक कुछ खास बातें जो स्टॉक के रिलेटेड देखने मिलती है, जो कि प्रमोटर्स की होल्डिंग है, जो कि पिछले सिक्स मंथ से कांस्टेंट हमें देखने मिल रही है। कोई भी यहाँ पर स्टेक घटते हुए या फिर बढ़ते हुए हमें देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन यहाँ पर प्रमोटर प्लेज कम हो रहा है। साथ ही साथ पिछले तीन महीने से अगर बात की जाए तो यहाँ पर यानी कि क्वार्टर बेसिस पर म्यूचुअल फंड्स अपनी होल्डिंग यहाँ पर बढ़ाते हुए देखने को मिल रही है। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पर 40.27 परसेंटेज की, जो कि सिक्स मंथ से बदली नहीं है। म्यूचुअल फंड्स ने अपना स्टेक बढ़ा दिया है, 7.24 परसेंटेज से इनका स्टेक बढ़कर 8.86 परसेंटेज तक का देखने मिलता है। और फॉरेन इन्वेस्टर्स भी eight twenty eight point eleven percentage से इनका स्टेक बढ़कर twenty eight point ninety six percentage तक का देखने को मिल रहा है। आप जहाँ तक कि स्टॉक की डिलीवरी की बात की जाए तो आज के दिन स्टॉक के अंदर आप देख सकते हैं twenty five point sixty percentage तक की डिलीवरी उठाई जा रही है। और स्टॉक का अगर आप 52 वीक हाई यहाँ पर देखेंगे तो वो हमें three thousand seven hundred eighty eight point sixty five का, जो कि ट्वेल्थ अक्टूबर को यहाँ पर न्यू 52 वीक हाई देखने को मिला था। और स्टॉक की अभी फिलहाल की ट्रेडिंग 3390 के करीब की देखने को मिल रही है।
आपको बताना चाहूँगी ये मंथ के एंडिंग तक या फिर दिसंबर के फर्स्ट वीक में स्टॉक अपना न्यू 52 वीक हाई यहाँ पर क्रिएट करते हुए आपको देखने को मिलेगा। नेक्स्ट लेवल पर अगर इसकी वॉल्यूम एनालिसिस की बात की जाए तो आपको बताना चाहूँगी स्टॉक का वॉल्यूम यहाँ पर 89,000 के करीब का देखने को मिल रहा है, जो कि पिछले दिन 49,000 का देखने को मिला था और इसकी हाईएस्ट अब तक की थी 69,000 की, उसके भी लेवल्स को यहाँ पर क्रॉस करते हुए स्टॉक यहाँ पर हमें 89,000 के वॉल्यूम का टच करते हुए देखने को मिल रहा है। तो ये कुछ बातें थी स्टॉक के रिलेटेड। आई होप सो आप सभी को यहाँ पर पसंद आई होगी और इन्फॉर्मेटिव आप सभी के लिए रही होगी। So thank you so much.